फ्रेंड्स, जब आप किसी ITI संस्थान पर Fitter ट्रेड कोर्स की ट्रेनिंग पूरा कर लेते हो तो उसके बाद आप अपने करियर को लेकर मन ही मन सोचने लगते हो कि आगे क्या किया जाए। कई बार आप किसी कंपनी पर नौकरी करने के बारे में सोचते हैं, तो कई बार आप अपने करियर को स्ट्रंग बनाने के लिए आगे पढ़ाई करना चाहते हैं, तो कई बार आप अपने खुद के बिजनेस की शुरुआत कर प्रोफेशनल बनना चाहते हैं। फ्रेंड्स, जैसे ही आप Fitter ट्रेड कोर्स की ट्रेनिंग पूरा कर लेते हैं तो इस तरह के कंफ्यूजन करने वाले सवाल आपको घेर लेते हैं। आपको समझ में नहीं आता कि आखिर आगे क्या किया जाए, पढ़ाई, नौकरी या खुद के बिजनेस। अगर आप कंफ्यूज हो, आगे अपने करियर को लेकर सही Decision नहीं ले पा रहे हो, तो कोई बात नहीं। ITI Fitter trade course की प्रशिक्षण लेने के बाद आगे कौन सी फील्ड में अपना करियर चुनना चाहिए जिससे आपके लाइफ बेटर हो, बेहतर हो, इस टॉपिक से जुड़े आज आपको इसी वीडियो में जानकारी दिए जाएंगे। क्या फ्रेंड्स आप जानना चाहोगे तो वीडियो देखना जारी रखें, आगे भी देखते रहें। और अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल के साथ जुड़ने के लिए अभी सब्सक्राइब कीजिए। तो 2 साल के ITI Fitter trade course की ट्रेनिंग करने के बाद आपको क्या करना चाहिए, पढ़ाई, नौकरी या बिजनेस? फ्रेंड्स, इन तीनों में से किसी एक को चुनना, अपने करियर के रूप में सिलेक्ट करना कुछ स्टूडेंट के लिए आसान होता है तो कुछ स्टूडेंट के लिए बहुत ही मुश्किल हो जाते हैं। बहुत से स्टूडेंट सही Decision नहीं ले पाते हैं। चलिए सबसे पहले पढ़ाई की बात करते हैं। फ्रेंड्स, अगर आप Fitter ट्रेड कोर्स की प्रशिक्षण लेने के बाद आगे भी पढ़ाई करना चाहते हैं, पढ़ाई जारी रखना चाहते हैं, तो आप आगे आसानी से टेक्नोलॉजी फील्ड में अपना करियर बना सकते हैं, टेक्नोलॉजी फील्ड में पढ़ाई कर सकते हैं। अगर आप आगे इंजीनियरिंग फील्ड में अपना करियर बनाना चाहते हैं, जूनियर या सीनियर इंजीनियरिंग की पढ़ाई करना चाहते हैं, तो आप आसानी से इस फील्ड में भी अपना करियर सेट कर सकते हैं। अगर आप जूनियर इंजीनियर बनने के सपने रखते हैं तो इसके लिए आपको किसी डिप्लोमा कॉलेज पर 3 साल के डिप्लोमा कोर्स की डिग्री लेना होगा। 2 साल के ITI Fitter trade course की ट्रेनिंग करने के बाद आप डिप्लोमा मैकेनिकल इंजीनियरिंग कोर्स में सीधे सेकेंड ईयर में एडमिशन ले सकते हैं। डिप्लोमा कोर्स में मैकेनिकल इंजीनियरिंग की पढ़ाई पूरी करने के बाद सीनियर इंजीनियरिंग कोर्स जैसे बीटेक, बीई जैसे यूजी कोर्स में भी मैकेनिकल फील्ड में इंजीनियरिंग की पढ़ाई कर सकते हैं। नेक्स्ट अगर बात करें नौकरी की, तो अगर आप ITI Fitter trade course की प्रशिक्षण लेने के बाद आगे पूरे लाइफ नौकरी करके ही गुजारना चाहते हैं, अच्छा खासा पैसा अभी से ही कमाना चाहते हैं, तो आप आसानी से किसी भी प्राइवेट कंपनी पर Fitter के काम कर सकते हैं। पर हो सके तो अच्छा होगा आप किसी कंपनी पर जॉब ज्वाइन करने से पहले 1 साल के अप्रेंटिस की ट्रेनिंग कर लेना। इससे आपको बेटर जॉब मिलने के साथ बेटर मंथली सैलरी मिलने के चांसेस भी ज्यादा रहेंगे। साथ ही आपको समय समय पर पोस्ट में प्रमोशन भी मिलते रहेंगे। नेक्स्ट बात करें बिजनेस की। अगर आप ITI Fitter trade course की ट्रेनिंग पूरे करने के बाद बिजनेस में प्रोफेशनल बनना चाहते हैं, खुद के बिजनेस की शुरुआत करना चाहते हैं, तो आप विभिन्न प्रकार के मैकेनिकल टूल्स, मैकेनिकल पार्ट्स आदि मैकेनिकल प्रोडक्ट से रिलेटेड बिजनेस की शुरुआत कर सकते हैं। पर इस फील्ड में प्रोफेशनल बनने के लिए आपको बहुत मोटे रकम में पैसे लगाना भी पड़ सकता है। फ्रेंड्स, इन तीनों फील्ड में से किसी एक में अपना करियर सिलेक्ट करने से पहले इन तीनों के खर्चे की प्लस माइनस भी पता होना चाहिए, वरना आगे आपके फायदे के बदले में नुकसान भी हो सकते हैं। अगर बात करें आगे पढ़ाई की खर्चे की, यानी डिप्लोमा मैकेनिकल इंजीनियरिंग कोर्स की पढ़ाई की, तो इस कोर्स में आपके 2 साल में कम से कम 1 लाख से 1.5 लाख खर्च हो सकते हैं। इसके बाद बात करें नौकरी की, तो इस फील्ड में आपको पैसे नहीं लगते हैं, बल्कि आपके काम के बदले में आपको ही पैसे मिलते हैं। ध्यान से देखें तो ITI Fitter course करने के बाद किसी कंपनी पर नौकरी करना मतलब पैसों के मामले में प्लस पॉइंट है।
नेक्स्ट बात करें बिजनेस की, तो इस फील्ड में प्रोफेशनल बनने के लिए आपको बहुत मोटे रकम में पैसे लगाने होंगे, तभी आप इस फील्ड में प्रोफेशनल बन पाएंगे। तो इन तीनों में से प्लस पॉइंट की बात करें तो एकमात्र नौकरी जब भी अच्छा विकल्प है, खास करके उन सभी स्टूडेंट के लिए जो मिडिल क्लास कैटेगरी के हैं, जिन स्टूडेंट के पास पैसों की कमी है। इसीलिए अगर आपके पास जरूरी पैसे है तो पहले पढ़ाई कीजिए, फिर नौकरी। अगर आपके पास जरूरी पैसे नहीं है तो पहले नौकरी ज्वाइन कीजिए, फिर पढ़ाई कीजिए। कोई प्रॉब्लम नहीं, बस जरूरत है आप लाइफ में क्या करना चाहते हैं, क्या बनना चाहते हैं, उसी के हिसाब से अपने पैशन को फॉलो करना है और अपने स्टेटस के हिसाब से सही डिसीजन लेना है। ठीक है, धन्यवाद।